हेलो दोस्तों, मैं लौट के आ चुका हूँ Martial God के एक न्यू एपिसोड के साथ। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही न्यू वीडियो को देखने के लिए। हमने अब तक देखा कि Chu Feng आखिरी समय पे उस जगह पे पहुंच जाता है और स्टेडियम में उठ के उस मास्टर को अपना कलेक्ट किया गया सारे हॉर्न को दिखाने लगता है। तभी हमें दिखाया जाता है मास्टर का असिस्टेंट मास्टर को कहने लगता है Chu Feng ने कुल 200 हॉर्न को कलेक्ट किया है। तभी वो मास्टर अनाउंस करती है कि Chu Feng थर्ड प्लेस में आ चुका है और वो सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल हो गया है। और मास्टर अनाउंस करती है वोंग पे जो टेन प्लेस में था वो अब एलेवन प्लेस में नीचे चला गया है। तभी वोंग पे मास्टर की ये बात सुन के बहुत ही गुस्से में आ जाता है। तभी अचानक से वोंग पे के पीछे से सिटी लॉर्ड आ जाते हैं और उसको रोकने को कहते हैं। तभी वोंग पे पीछे मुड़ के देखता है और कहने लगता है, कौन है? तभी सिटी लॉर्ड को देख के वोंग पे थोड़ा घबरा जाता है और कहने लगता है, मैं समझ गया। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है वो मास्टर सेकेंड राउंड की स्टार्टिंग को अनाउंस कर देती है और कहने लगती है, अभी सारे कॉन्टेस्टेंट के बीच डुएल मैच होगा। तभी दिखाया जाता है फर्स्ट मैच में Chu Feng और एक बंदा आता है। दूसरा बंदा Chu Feng को कहने लगता है, तुम ही क्या Chu Feng हो? तभी वो बंदा Chu Feng को फिर से कहने लगता है, मैं सबको एक चीटर का ट्रू फेस दिखाना चाहता हूँ और Chu Feng तुम्हारे को हराने के लिए मेरा सिर्फ एक ही टेक्निक काफ़ी है। तभी वो बंदा tier four technique multiple shadow का यूज करने लगता है। तभी फिर में से सारे लोग कहने लगते हैं, वो बंदा किधर गया, वो तो बहुत ज़्यादा फास्ट है, वो इतना कैसे अपना क्लोन बना सकता है। तभी वो बंदा Chu Feng को कहने लगता है, तुम क्या मुझे देख सकते हो इडियट, ये हमारे टिंग फैंग शेक का टेक्निक है जिसका नाम मल्टीपल शैडो है और तुम अब मरने के लिए तैयार हो जाओ। तभी हमें दिखाया जाता है अचानक Chu Feng उसके मुंह पर एक जोरदार पंच मार देता है। तभी वो बंदा कहने लगता है, मेरा मुंह, और उस बंदे के मुंह से बहुत सारा खून निकल जाता है। तभी Chu Feng कहने लगता है, तुमने ठीक कहा था, तुमको हराने के लिए मुझे मेरा एक पंच ही काफ़ी है। तभी मास्टर अनाउंस करती है, Azure Dragon सेट से Chu Feng इस मैच का विनर है। तभी क्राउड से सारे लोग कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है और कोई कोई कहता है ये तो बहुत ही पावरफुल था। तभी हमें सुरुई को दिखाया जाता है। सुरुई अपने फादर को कहती है कि फादर, मैंने कहा था ना Chu Feng के पास मेंटल स्ट्रेंथ है, ऐसा टेक्निक Chu Feng को कुछ भी नहीं कर सकता है। तभी सुरुई का फादर कहने लगता है, इसके साथ साथ भी वो बहुत ही टैलेंटेड है क्योंकि वो अपने से ज़्यादा ताकतवर आदमी को इतनी आसानी से हरा दिया है। तभी सुरुई का फादर फिर से कहता है, इस जगह में बहुत सारे लोग अपने आप को जीनियस कहते हैं मगर Chu Feng ही है एक सच्चा जीनियस है। और सुरुई को कहता है, तुमने एक अच्छे आदमी को चूज किया है, फ्यूचर में हमको Chu Feng की नीड हो सकती है, इसलिए उसको हमारे साइड करना होगा। तभी मास्टर दूसरा मैच अनाउंस करती है कि Chu Feng के साथ लिंगयुंग शेख का कोर स्टूडेंट जाओ ग्यांग का मैच होगा। तभी दोनों अपने मैच के लिए एरिना में आ जाते हैं। तभी जाओ ग्याओ Chu Feng को कहता है, मैं तुमको इधर जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तभी Chu Feng कहता है, मैं क्या आपको जानता हूँ और क्या आप उस फैट सिटी लॉर्ड के साथ आए हैं? तभी जाओ गाओ कहने लगता है, हाँ, और उसने मुझे तुमको इधर मारने को भी कहा है। तभी जाओ गाओ अपना पावर बढ़ा लेता है और Chu Feng की तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है और Chu Feng को कहने लगता है, तुम जान ही नहीं पाओगे तुम कब हार गए। और कोई टेक्निक का यूज करने लगता है और चारों ओर बहुत सारी रोशनी फैल जाती है। सारे लोग कहने लगते हैं, ये क्या है, इधर तो बहुत सारा रोशनी है। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है वहाँ पर रोशनी कम हो जाती है और तभी सारे लोग देखते हैं कि Chu Feng ने उस आदमी को बुरी तरह मार के अपने हाथ पे उठा रखा है और Chu Feng कहने लगता है, अब कौन नेक्स्ट है। तभी मास्टर अनाउंस करती है, Chu Feng इस मैच को भी जीत गया। तभी सारा क्राउड हैरान हो जाता है और कहने लगता है, ऐसा कैसे हो गया, क्या Chu Feng बहुत स्ट्रांग है। और क्राउड में से कोई कोई कहने लगता है, कैसे एक लिंग वंग रिलीम का बंदा वांग रिलीम के बंदे को हरा सकता है। तभी सिटी लॉर्ड Chu Feng की परफॉर्मेंस को देख के बहुत ही हैरान हो जाता है और सोचने लगता है, शायद सेकेंड लेडी शुरू ही ठीक थी, Chu Feng हमको सरप्राइज कर सकता है। तभी हमें एक दूसरा मैच दिखाया जाता है जिसको दियांग शाओ आसानी से जीत जाता है। तभी क्राउड के सारे लोग हैरान हो जाते हैं, कहने लगते हैं, दियांग शाओ कितना स्ट्रांग है, वो इतना आसानी से इस मैच को जीत गया। तभी नेक्स्ट मैच डिंग शाओ और सिटी लॉर्ड की बेटी शाओ वा जिंग के बीच अनाउंस हो जाती है और शाओ जिन स्टेज पे आ जाती है और शाओ जी कहने लगती है, मैं और देर तक रुक नहीं सकती, मैं शुरू करो। तभी डिंग शाओ शावा जी को कहने लगता, मेरा नाम डिंग शाओ है, आपसे मिलके खुशी हुई। मगर शावा जिन डिंग शाओ की तरफ अपने फिस्ट से अटैक कर देती है, मगर डिंग शाओ उसके फिस्ट अटैक को आसानी से तोड़ देता है। तभी शावा जिन डिंग शाओ को कहने लगती है, मैं जानती हूँ तुम अपने ट्रू पावर को छुपा रहे हो और कहने लगती है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। तभी डिंग शाओ शावा जिन को कहने लगता है, मैं सिर्फ इस फाइट को एंजॉय करना चाहता हूँ, हम दोनों भी इस फाइट को एंजॉय करते हैं, मैं सिर्फ इस फाइट के प्रोसेस को एंजॉय करना चाहता हूँ। और डिंग शाओ फिर से कहता है, रिजल्ट मेरे लिए कोई मतलब की चीज़ नहीं है क्योंकि मैं जानता हूँ मैं हमेशा जीतूंगा। तभी शाओ जिन कहने लगती है, ये कितना एरोगेंट है और मैं दिख, इसको दिखाती हूँ वो कैसे मुझे हराता है। तभी शेंगवा जी डिंग शाओ की तरफ अपना प्लाम अटैक कर देता है। तभी डिंग शाओ शावा जिन को कहने लगता है, ये अच्छा है। तभी डिंगशाओ सावाजिन की तरफ अपना प्लाम अटैक भेज देता है। दोनों के अटैक एक साथ क्लैश हो जाते हैं और एक बहुत बड़ा धमाका होता है और सारी तरफ बहुत सारी रोशनी फैल जाती है। बहुत लोग कहने लगते हैं बहुत ही पावरफुल है ये। तभी शुरुई का फादर कहने लगता है शायद इस बार भी यही सिटी जीतेगी। क्या डिंगशाओ फेंगयांग सिटी का रिप्रेजेंटेटिव है? तभी शुरुई अपने फादर को कहती है बहुत समय है, अभी भी पता नहीं कर सकते कौन जीतेगा ये मैच। तभी शुरुई कहने लगती है डिंगशाओ ये मैच जीत जाएगा तो भी उसको Azure Dragon सेट का Chu Feng के साथ फाइट करना होगा। तभी शुरुई के फादर कहने लगती है शुरुई को, शुरुई तुम बहुत ही कॉन्फिडेंट हो, क्या हम एक बीट लगा सकते हैं? तभी शुरुई कहती है कैसा बीट? तभी शुरुई का फादर कहता है बीट ऐसा है कि जब Chu Feng और डिंगशाओ का मैच होगा, अगर डिंगशाओ इस मैच को जीत जाएगा तब मैं तुम लोग किसके साथ शादी करोगी मैं डिसाइड करूँगा। तभी शुरुई अपने फादर को ठीक है बोलती है और कहती है मगर Chu Feng जीतेगा तब आपको सुमे का मैरिज कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करना होगा। तभी शुरुई का फादर हैरान होके कहता है क्या? तभी शुरुई अपने फादर को सिरा के कहती है आप क्या डर रहे हो फादर? तभी शुरुई का फादर गुस्से में कहता है तुम क्या कह रही हो, अगर Chu Feng जीतेगा तो मैं खुद इस मैरिज को कैंसिल कर दूंगा। तभी शुरुई अपने फादर को कहती है ठीक है तो आप प्रॉमिस कीजिए। और शुरुई सोचने लगती है Chu Feng मेरी सिस्टर की फ्यूचर तुम्हारे हाथ में ही है। और शुरुई सोचने लगती है Chu Feng तुमको ये मैच जीतना ही होगा। और इधर ही आज का एपिसोड एंड होता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और comment कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और पहले वाले वीडियो को नहीं देखा तो लेफ्ट साइड वाले वीडियो को देखिए। Thank you.